नमो नारायण, नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम। मां भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, वो बुलंदी किस काम की है जिसमें इंसान चढ़े और इंसानियत उतर जाए। ऐसी बुलंदी से दूर रहिए। नमो नारायण। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, फरवरी 2024 का महीना नक्षत्र गणनाओं के हिसाब से कैसा रहेगा, ये वीडियो उस पर है। फरवरी 2024 बारह के बारह राशियों के लिए क्या संकेत दे रहा है, क्या लाभ मिलेगा, क्या काम बनेंगे, क्या आवश्यकताओं की पूर्ति होगी, क्या रोगों से पीछा छूटेगा, क्या अपनों का साथ मिलेगा। नक्षत्र गणनाओं के आधार पर बारह के बारह राशिफल का वीडियो लेकर आपके सामने हूं। मित्रों, साथियों, ये एक जनरल प्रोडक्शन है, लगन का भी ध्यान में रखा हूं, लेकिन मैं आपसे निवेदन करूंगा राशिफल चंद्र राशि से देखेंगे तो बड़ा अच्छा रहेगा, नाम राशि से देखेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। और ये जनरल है, आप चाहते हैं कि आपके बारे में कोई जानकारी आपको चाहिए, आप चाहेंगे आपका ये महीना कैसे बीतेगा, तो इसके लिए नंबर नीचे आ रहे हैं, इन नंबरों पर संपर्क करके आप बात कर सकते हैं। अब बात करेंगे भचक्र की सातवीं राशि तुला राशि। तुला राशि वालों के लिए फरवरी 2024 का महीना कैसा रहेगा। नक्षत्र गणनाएं तुला राशि वालों के लिए फरवरी 2024 में राशिफल का क्या संकेत दे रही। राशिफल पे आऊं, तुला राशि के बारे में कुछ चंद जानकारी। तुला राशि वायु तत्व राशि है, एक गतिशील राशि है जिसके स्वामी शुक्रदेव ग्रह है। इस राशि में जन्म लेने वाले लोग आमतौर पर रचनात्मक कार्यों में, क्रिएटिव कार्यों में के प्रति अधिक झुकाव रखते हैं। बड़ा जॉली मूड रहता, हंसी मजाक करना, खुशनुमा वातावरण में रहना इनका स्वभाव है। एंटरटेनमेंट, म्यूजिक, इनके इनमें इनकी रुचि विशेष होती और उसी में आगे बढ़ने की ये चाह रखते हैं। यात्राओं का, घूमने फिरने का शौक तुला राशि वालों को बहुत होता है। तुला राशि के जातकों को संगीत में बहुत रुचि रहती है, संगीत उनका जीवन होता है। बहुत भावों से भरी राशि है, एग्रेशन बहुत नजर आता है इसमें कभी कभी, ये भी मैंने देखा है। तुला राशि की बात कर रहा हूं और तुला राशि वाले के लिए राशिफल पे आऊं उससे पहले गणनाओं की चर्चा कर लेते हैं। तुला राशि वालों के लिए राशि अधिपति शुक्रदेव फरवरी माह के आरंभ में सप्तमेश और धनेश मंगलदेव के साथ तीसरे भाव में संचरण कर रहे हैं। शुक्रदेव आपके लग्नेश भी है और अष्टमेश भी है। पांच फरवरी को मंगलदेव सुख भाव में मकर राशि में गोचर करेंगे और बारह फरवरी को शुक्रदेव भी मकर राशि के चतुर्थ भाव में आ जाएंगे। तुला राशि वालों के लिए सूर्यदेव लाभेश होकर तेरह फरवरी तक चतुर्थ भाव मकर राशि से संचरण करेंगे। भाग्येश और वयेश बुध के साथ तेरह फरवरी चतुर्थ भाव में मकर राशि में बुध आदित्य योग में सूर्यदेव संचरण करेंगे। तेरह फरवरी सूर्यदेव त्रिकोण भाव यानी पंचम भाव में संचरण करेंगे और पंचम भाव में शनिदेव की मूल त्रिकोण राशि कुंभ में शनिदेव के साथ युति संबंध स्थापित करेंगे। बीस फरवरी से माह के अंत तक सूर्यदेव और बुधदेव शनिदेव की युति पंचम भाव में कुंभ राशि में रहेगी। तुला राशि वालों के लिए बृहस्पति देव तीसरे और छठे भाव के स्वामी होकर सप्तम भाव मेष राशि में संचरण करेंगे यानी केंद्र में। शनिदेव और बृहस्पति देव का त्रिएकादश संबंध बन रहा है। शनिदेव और बृहस्पति देव की लाभ भाव पर दृष्टि रहेगी, एकादश भाव पर सिंह राशि पर दृष्टि रहेगी। बृहस्पति देव सप्तम दृष्टि से लगन भाव को देखे, नवम दृष्टि से तीसरे भाव को देख रहे हैं अपनी मूल त्रिकोण राशि धनु को। तो ये है गणनाएं फरवरी 2024 में तुला राशि वालों के लिए। अब इन ग्रह योगायोगों का, युति संबंध का, दृष्टि संबंध का तुला राशि वालों के लिए फरवरी के महीने में क्या प्रभाव पड़ेगा, मोटा मोटा मैं आपसे बात कर रहा हूं। यदि मैं इन सब ग्रह योगायोगों के हिसाब से कैरियर, कामकाज, कारोबार और आर्थिक दृष्टिकोण की बात करूं तो फरवरी का महीना तुला राशि वालों के लिए अनुकूलता का संकेत दे रहा है। दसम भाव कर्म स्थान है, शुभ ग्रहों का प्रभाव बना रहेगा, जिससे आर्थिक क्षेत्र में विस्तार होगा, आर्थिक संबंध मजबूत होंगे, आर्थिक परेशानियों से मुक्ति मिलेगी और आर्थिक स्रोतों में वृद्धि के साथ साथ जॉब को लेकर भी आप संतुष्ट रहेंगे। यदि आप किसी उच्च पद पर विराजमान हैं, प्रशासनिक अफसर हैं, सरकारी नौकरी में सेवारत है अथवा किसी न किसी प्रकार आप शासन या प्रशासन से जुड़े हुए हैं, तो फरवरी के महीने में बेहतर प्रमोशन के साथ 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 मान सम्मान और यश में वृद्धि का संकेत भी नजर आ रहा है। कोई नई जिम्मेवारी आपको मिले, राजनीतिक वर्चस्व मजबूत रहेगा, आत्मविश्वास बना रहेगा, मित्रों और दोस्तों के साथ घूमने फिरने का मौका मिलेगा। पारिवारिक और सामाजिक लिहाज से भी अच्छे फलों का संकेत नजर आ रहा है। पारिवारिक माहौल सकारात्मक बना रहेगा। घर परिवार में शादी विवाह मांगलिक कार्य संपन्न होंगे, इस वजह से कुछ खर्चा भी नजर आ रहा है। ये मोटा मोटा तुला राशि वालों के लिए फरवरी 2024 का संकेत है। अब मैं विस्तार से कामकाज, कारोबार, नौकरी, समाज, परिवार, स्वास्थ्य और शिक्षा की चर्चा करूंगा। सबसे पहले मैं शिक्षा पे आ रहा हूं। सबसे पहले मैं युवा और विद्यार्थियों की बात करूंगा, क्योंकि युवा और विद्यार्थी इस राष्ट्र की नींव है। यदि मैं कैरियर के हिसाब से, एजुकेशन के हिसाब से युवा और विद्यार्थियों की बात करूं तो फरवरी का जो शुरुआती टाइम है वो उत्तम फलों का संकेत दे रहा है। कैरियर और एजुकेशन संबंधी परेशानी से मुक्ति मिलेगी, सुख के साधनों में वृद्धि होगी, कामकाज, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय, शिक्षा के क्षेत्र में मेहनत और परिश्रम का पूर्ण पूर्ण फल मिलेगा और शिक्षा के क्षेत्र में रुचि और एकाग्रता बनी रहेगी। पंचम भाव में विराजमान शनिदेव शिक्षा के क्षेत्र में आ रही संपूर्ण अनावश्यक बाधाओं और परेशान से छुटकारा दिलाने में मदद करेंगे। तेरह फरवरी को लाभेश सूर्य पंचम भाव से गोचर कर रहे हैं। विद्यार्थियों और युवाओं को कैरियर और एजुकेशन के क्षेत्र में अच्छे परिणाम की प्राप्ति होगी और वे विद्यार्थी, वे युवा जो एंटरटेनमेंट में है, फिल्म इंडस्ट्री में है, पत्रकारिता में है, मीडिया में है, एक्टर है या खेल के मैदान में है या शेयर मार्केट से जुड़े हुए हैं, उत्तम अवसर के साथ साथ सफलता का संकेत नजर आ रहा है। मेहनत, परिश्रम का पूर्ण फल मिलेगा। परिश्रम और संघर्ष इस महीने इनके लिए उत्तम उपाय है। कर्मों के कारक ग्रह देव आपके पंचम भाव से गोचर कर रहे हैं, इसलिए थोड़ी सी मेहनत जरूर है, लेकिन सफलता में चार चांद लगेंगे। बीस फरवरी के बाद नवमेश और द्वादश बुध भी पंचम भाव में विराजमान हो जाएंगे। इस कारण कैरियर और एजुकेशन को लेकर युवाओं और विद्यार्थियों को उत्तम संकेत मिल रहा है। और यदि आप उस शिक्षा में अध्ययनरत है तो आपको अच्छे परिणामों के साथ साथ, अच्छे अवसर के साथ साथ देश विदेश से आपके एजुकेशन संबंधी संबंध बड़े मजबूत होंगे। उच्च शिक्षा में अध्ययनरत विद्यार्थियों के लिए ये समय पूर्णता उनके पक्ष में है। लेकिन फिर मैं याद दिला रहा हूं कि फरवरी का महीना मेहनत और परिश्रम का संकेत दे रहा है, उसे आपको समझना होगा। साथ ही सफलता के लिए थोड़ा सा धैर्य, थोड़ा सा संयम, थोड़ा सा इंतजार भी करना होगा, क्योंकि शनिदेव की गति धीमी जरूर है। न बना रहे। अब मैं बात करूंगा आपके कामकाज, आपके कारोबार, आपकी नौकरी और आर्थिक दृष्टिकोण। तुला राशि वालों के लिए कारोबार, कैरियर, नौकरी, आर्थिक दृष्टिकोण से फरवरी का महीना बेहतर परिणामों का संकेत दे रहा है, उत्तम रहेगा। बृहस्पति देव तीसरे और छठे भाव के स्वामी होकर सप्तम भाव में संचरण कर रहे हैं और सप्तम भाव में विराजमान बृहस्पति अपनी पंचम दृष्टि से लाभ भाव को देख रहे हैं, सप्तम दृष्टि से लगन को देख रहे हैं और नवम दृष्टि से पुरुषार्थ भाव को देख रहे हैं। सप्तम भाव साझेदार है, आपका जीवन साथी, आपका व्यापार, आपका निजी व्यापार है, डेली इनकम है। ये गणना इस बात का संकेत दे रही है कि कामकाज, कारोबार, नौकरी और इनकम में बढ़ोतरी के प्रबल संकेत बृहस्पति देव ने हैं। बृहस्पति देव की शुभ दृष्टि आय स्थान एकादश भाव में अपनी मित्र राशि सिंह पर है और सिंह राशि के स्वामी सूर्यदेव बुधदेव के साथ चतुर्थ भाव में गोचर कर रहे हैं। सूर्यदेव भाग्येश सूर्यदेव भाग्येश बुधदेव के साथ तेरह फरवरी तक चतुर्थ भाव में रहेंगे और सूर्यदेव और बुधदेव की सप्तम दृष्टि दसम भाव पर रहेगी। इस इस नक्षत्र गणना के हिसाब से, ग्रह योगायोग के हिसाब से कामकाज, कारोबार, नौकरी, व्यापार, साझेदार के साथ साथ युवा वर्ग को अपने कैरियर की शुरुआत का उत्तम अवसर मिलेगा, बहुत अच्छा रहेगा। आजीविका के क्षेत्र में मनोनुकूल सफलता और लाभ मिलेगा। आर्थिक धन स्रोतों में वृद्धि होगी, धनागमन के साथ बढ़ेंगे। पुराने निवेश इस समय मनोनुकूल सफलता और लाभ अवश्य देंगे। आप नौकरी में अथवा अपना व्यापार है, आपकी कार्यशैली, आपकी कार्यक्षमता की वजह से अच्छी आय की प्राप्ति होगी। बृहस्पति देव की शुभ दृष्टि लगन भाव पे होने से आपकी कार्यशैली और आपकी सोच में निखार आएगा। ऋण संबंधी मसलों से राहत मिलेगी, पुराने कर्जों से छुटकारा मिलेगा और कानूनी मसले हल होंगे। नौकरी के क्षेत्र में बॉस के साथ साथ सहकर्मियों का सहयोग मिलेगा। यदि आप इस समय कोई नया व्यापार शुरू करना चाहते हैं तो ग्रह गोचर पूर्णता आपके पक्ष में सफलता का संकेत दे रहे। वैसे भी पंचम भाव में विराजमान शनिदेव की तीसरी दृष्टि सप्तम भाव पर है और बृहस्पति देव से संबंध है, तो आपको अपना काम करने के लिए अवश्य प्रेरित करेगा और अपने काम में आपको लाभ मिलेगा। और जो डेली रूटीन में जो धन की प्राप्ति वो बहुत अद्भुत है और लाभदायक, और जीवन साथी का साथ मिलेगा। नमन नारायण। अब मैं बात करूंगा आपके पारिवारिक दृष्टिकोण। पारिवारिक दृष्टिकोण के लिहाज से, सामाजिक दृष्टिकोण से लिहाज से फरवरी के माह बृहस्पति देव का सप्तम भाव में संचरण करना अच्छा संकेत मिल रहा है। सामाजिक और पारिवारिक मसलों में सुकून रहेगा, सामाजिक कार्य करने का अवसर मिलेगा, सामाजिक वातावरण में आपकी पैठ जमेगी। बृहस्पति देव तुला राशि वालों के लिए तृतीय और षष्ठेश है, इसलिए फरवरी माह में छोटे भाई बहनों का सहयोग अनुकूल रहेगा और छोटे भाई बहनों को सफलता भी मिलेगी, चाहे वो जॉब हो चाहे नौकरी हो। निजी रिश्तों के लिहाज से फरवरी का महीना अनुकूल फलों का संकेत दे रहा है। पंचम भाव में अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ में विराजमान शनिदेव आपके रिश्तों को खूबसूरती बनाने में संकेत दे रहे हैं। रिश्तों में खूबसूरती रहेगी। सामाजिक और पारिवारिक लिहाज से बृहस्पति देव का सप्तम भाव में संचरण विराजना पारिवारिक जीवन और सामाजिक जीवन में सुकून और शांति का वातावरण बनाएगा। पारिवारिक सदस्यों के बीच में समन्वय रहेगा, जीवन साथी का रिश्तों में सहजता रहेगी, घर में सुख के साधनों में वृद्धि होगी। पांच फरवरी का भूमि के कारक देवता मंगलदेव आपके चतुर्थ भाव में संचरण करेंगे। बारह फरवरी भौतिकता के कारक देवता शुक्रदेव भी चतुर्थ भाव में आ जाएंगे। इस समय खरीदी गई प्रॉपर्टी संपत्ति आपके लिए आगे चलकर बहुत लाभदायक रहेगी। नए मकान में प्रवेश, वाहन प्राप्ति का योग फरवरी के महीने में बन रहा है। संतान को, को लेकर चली आ रही सभी प्रकार की समस्याओं से मुक्ति मिलेगी। संतान पक्ष अनुकूल रहेगा, संतान को उन्नति का अवसर प्राप्त होंगे और संतान की तरक्की से खुशी भी मिलेगी। न मना रहे। अब मैं बात करूंगा स्वास्थ्य। तुला राशि वालों के लिए स्वास्थ्य के लिहाज से फरवरी का महीना सामान्य रहेगा। स्वास्थ्य संबंधी तकलीफों का ज्यादा सामना नहीं करना पड़ेगा, परंतु दूसरे भाव के स्वामी मंगलदेव का तीसरे भाव में विराजमान होना खान पान को लेकर सावधानी का और सतर्कता का संकेत दे रहे। खान पान की वजह से स्वास्थ्य प्रतिकूल हो सकता है। तले भुने मसालेदार भोजन से बचना होगा। बाहर के खान पान में बढ़ती रुचि स्वास्थ्य के लिए हानिकारक रहेगी।
छठे भाव में उपस्थित राहुदेव आपको अपनी दिनचर्या नियमित रखने का संकेत दे रहे, नहीं तो पेट संबंधी परेशानियों का संकेत भी नजर आ रहा है। तुला राशि वालों, नक्षत्र गणनाओं के आधार पर यह था फरवरी महीने का मेरे निजी अनुभव के आधार पर तुला राशि वालों का राशिफल। क्या उपाय करें मित्रों साथियों, इस महीने भगवान शिव को मनाना उत्तम रहेगा, मां भगवती को मनाना उत्तम रहेगा। इसलिए हर रोज सुबह शाम अपने पूजा स्थान में शुद्ध देसी घी का दीपक जलाइए और दुर्गा कवच के तीन पाठ सुबह और तीन पाठ शाम करें और एक माला ओम शाम शनिश्चराय नमः इस मंत्र की जाप करें तो अच्छा रहेगा। साथ में ओम नमः शिवाय का जाप भी आपके लिए कल्याणकारी रहेगा। तो ये आकलन निजी था, न भय न भ्रम न भ्रांति न विवाद न तर्क, सेकंड ओपिनियन का अधिकार आपका था, आपका है, आप ही का रहेगा। मानो न मानो ये आपकी मर्जी। हाँ, आकलन मेरा था और मेरे से कोई भूल हो गई हो, दोनों हाथ जोड़कर क्षमा मांगता हूँ। आप सुखी रहे, आप स्वस्थ रहे, समृद्धिशील रहे। शनिदेव के चरणों में मेरी प्रार्थना। ओम नमः। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि Daati Maharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं। हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। तीस सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहे, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं, आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं, ऐसा हृदय से आया। लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है Daati Maharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों।
मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है, मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए, और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें Daati Maharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम। क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग 20 से 25-50 लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में 2100 रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उससे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है। लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूं कि आपको लगता है कि Daati Maharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।